नमस्कार, NAGPUR_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR की विविध हलचल पर।
पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार के मार्गदर्शन में युवाओं व कॉलेज विद्यार्थियों को स्पर्धा परीक्षाओं की तैयारी के विषय में अपर पुलिस आयुक्त नवीन चंद्र रेड्डी और जोन तीन की डीसीपी राजमाने द्वारा मार्गदर्शन किया गया। पांचपावली थाने के अंतर्गत खोबरागड़े सभागृह में आयोजित इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य युवाओं को नशे और अपराध से दूर रखकर बेहतर भविष्य के लिए प्रोत्साहित करना था। इस दौरान पीआई मेंढे, पीआई नागोसे समेत बड़ी संख्या में विद्यार्थियों की उपस्थिति रही। सभी को प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी हेतु किताब पढ़ने के तरीके के अलावा सामान्य ज्ञान बढ़ाने के तरीकों के बारे में अवगत करवाया गया। NAGPUR में इस वर्ष आगामी सप्ताह में खाजा क्रीड़ा महोत्सव का आगाज होने वाला है। इस संदर्भ में आज पूर्व हॉकी कप्तान एवं सुरमा फिल्म फेम संदीप सिंह तथा star badminton player Jwala Gutta NAGPUR पहुंच रहे हैं। आज रेशमबाग स्थित सुरेश भट्ट सभागृह में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी की उपस्थिति में एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। इस कार्यक्रम के दौरान खाजा क्रीड़ा महोत्सव की तिथि की घोषणा की जाएगी। उक्त जानकारी शुक्रवार को NAGPUR स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट एसोसिएशन के कार्यालय में आयोजित पत्र परिषद में पूर्व महापौर व क्रीड़ा महोत्सव के आयोजक संदीप जोशी ने दी। उन्होंने बताया कि पिछले साल इस महोत्सव में 28 खेलों का समावेश किया गया था। इस बारे में कितने खेल का समावेश किया जाता है, इसकी घोषणा भी आज सुरेश भट्ट सभागृह में की जाएगी। बहुप्रतीक्षित खासदार सांस्कृतिक महोत्सव का रंगारंग शुभारंभ शुक्रवार से हुआ। सिने अभिनेता संजय दत्त, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी की प्रमुख उपस्थिति में दीप प्रज्वलन के साथ शुरू हुए इस महोत्सव की शुरुआत प्रसिद्ध गायक सुखविंदर के लाइव कॉन्सर्ट के साथ हुई। इस कार्यक्रम को देखने के लिए रसिकों ने बड़ी संख्या में उपस्थिति दर्ज करवाई। सिंधी समाज के विद्यार्थियों के लिए प्रशासनिक सेवाओं की यूपीएससी परीक्षा की पूर्व तैयारी हेतु उदय अकादमी की ओर से NAGPUR में निःशुल्क कोचिंग सेंटर की नई बैच का शुभारंभ Devani charitable trust central avenue NAGPUR में किया गया। इस अवसर पर एडवोकेट एल एस देवानी, उदय अकादमी के मेंटोर NAGPUR के डीसीपी लोहित मतानी, उदय अकादमी के अध्यक्ष घनश्याम कुकरेजा, स्थायी समिति के पूर्व अध्यक्ष व नगर सेवक विक्की कुकरेजा, एडवोकेट श्याम देवानी, हरीश केवल रामानी, सीए नारायण देमरे, उदय अकादमी के उपाध्यक्ष डॉक्टर विंकी रुघवानी, उपाध्यक्षा डॉक्टर वंदना खुशालानी, महासचिव प्रताप देवानी, प्रोफेसर भोजराज लेखवानी, पूर्व नगर सेवक सुरेश जग्यासी, एडवोकेट मनोज मोरियानी मंच पर विराजमान थे। कार्यक्रम का उद्घाटन एडवोकेट एल एस देवानी ने किया। उपस्थित अतिथियों एवं विद्यार्थियों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि उदय अकादमी द्वारा प्रशासनिक सेवाओं हेतु निःशुल्क कोचिंग सेंटर एक अनूठा प्रयास है। उदय अकादमी के उपाध्यक्षा डॉक्टर वंदना खुशलानी ने कार्यक्रम का संचालन करते हुए कहा कि अकादमी द्वारा विद्यार्थियों के अध्ययन के लिए योग्य वातावरण निर्मित किया गया है, जिसे विद्यार्थी समूह में रहकर स्वाध्याय कर सकेंगे। प्रबंधकों का एकमात्र लक्ष्य है कि विद्यार्थियों को भौतिक सुविधाओं के साथ सक्षम अध्यापक भी मिले। विद्यार्थियों को ऑनलाइन प्रशिक्षण की बजाय क्लासरूम शिक्षण को वरीयता दी गई है। तीन स्थानों पर अस्थायी अध्ययन के पश्चात यह स्थायी परिसर मिला है, जिसे Nagpur के प्रतिष्ठित एडवोकेट एल एस देवानी द्वारा नवीनीकरण कर सुविधा संपन्न शैक्षणिक किया गया है, जिसमें भोजन कक्ष, लाइब्रेरी व विशाल क्लासरूम की भी व्यवस्था की गई है। शिवसेना की विंग शिव अल्पसंख्यक सेना के पदाधिकारियों द्वारा ग्लोबल इंटरनेशनल फाउंडेशन के दो साल पूर्ण होने पर मनीषा ठाकरे और उनकी टीम को छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा और गुलदस्ता देकर अभिनंदन किया गया, जिसमें प्रमुख रूप से प्रतीक बहुगुना, संतोष ठाकुर, विनोद कल्याणी, जिशान काजी, साहिल खान, शुभम बोलधन उपस्थित थे। मुख्य कारखाना प्रबंधक ललित धुरंधर की अध्यक्षता में मोतीबाग कारखाना राजभाषा कार्यान्वयन समिति की बैठक एवं तकनीकी संगोष्ठी का आयोजन किया गया। बैठक में मोतीबाग कारखाना में जुलाई सितंबर 2021 तिमाही के दौरान हुई राजभाषा प्रगति की समीक्षा की गई तथा तिमाही के दौरान राजभाषा विभाग की उपलब्धियों की जानकारी दी गई। इस दौरान एक तकनीकी गोष्ठी का भी आयोजन किया गया, जिसमें senior section engineer Pankaj Sontakke ने मोतीबाग कारखाना के बिलशॉप अनुभाग की विभिन्न गतिविधियों को आकर्षक पावर पॉइंट प्रस्तुति के माध्यम से समिति के समक्ष प्रदर्शित किया। इसके पश्चात समिति अध्यक्ष एवं मुख्य कारखाना प्रबंधक ललित धुरंधर ने समिति के सभी सदस्यों से कारखाने के दैनिक कार्यों में राजभाषा का प्रयोग करने, धारा तीन तीन का अनिवार्य रूप से अनुपालन करने तथा गृह मंत्रालय द्वारा निर्धारित लक्ष्य को प्राप्ति के लिए हर संभव प्रयास करने का आह्वान किया। उन्होंने अंग्रेजी तथा स्थानीय भाषा के शब्दों को भी सरल हिंदी बोलचाल में शामिल कर इसे सुलभ और सुगम बनाकर सामान्य नागरिकों से संवाद स्थापित करने का अनुरोध किया। साथ ही उन्होंने सभी कर्मचारियों को तकनीकी के साथ स्वयं को अध्ययन रखने का आह्वान किया ताकि वो बदलती हुई दुनिया के अनुरूप खुद को बदल सकें। उन्होंने H R M M portal पर पीटीओ तथा सुविधा पास जारी करने के संबंध में प्रक्रिया को सरल एवं सहज हिंदी में जारी करने का निर्देश दिया। साथ ही हिंदी पुस्तकालय में साहित्यिक पुस्तकों के साथ तकनीकी पुस्तकों की तादाद बढ़ाने का भी निर्देश दिया ताकि कर्मचारियों को उनका अध्ययन कर तकनीकी जानकारी प्राप्त हो सके।
वरिष्ठ नागरिकों को अपने स्वाभिमान की रक्षा करनी चाहिए। भारतीय मजदूर संघ द्वारा कई राज्यों में वरिष्ठ नागरिकों के लिए उत्कृष्ट कार्य किए जा रहे हैं। अपने ज्ञान और कौशल को केवल अनुभव से बढ़ाया जा सकता है। व्यवहार और शिष्टाचार में अंतर होता है। सदस्यों और पदाधिकारियों के बीच अच्छी जानकारी और अनुभव साझा करें। प्रतिदिन वरिष्ठ नागरिक अपनी भूमिका निभाएं। वरिष्ठ नागरिकों की तीन भूमिकाएं हैं: परिवार का नेता, सेवानिवृत्ति के बाद का जीवन और सामाजिक जिम्मेदारी पूरा करना। इस आशय के विचार भारतीय मजदूर संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष हिरणमय पांड्या ने व्यक्त किए। वो वरिष्ठ नागरिक परिसंघ की ओर से ज्येष्ठ नागरिकों के स्नेह मिलन कार्यक्रम के अवसर पर बोल रहे थे। यह कार्यक्रम दीनदयाल नगर के दीनदयाल सभागृह में आयोजित किया गया। वरिष्ठ नागरिक परिसंघ विदर्भ प्रदेश अध्यक्ष राजा जगताप की अध्यक्षता में हुए इस कार्यक्रम में प्रमुख अतिथि भारतीय मजदूर संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष हिरणमय पंड्या, वरिष्ठ नागरिक परिसंघ के राष्ट्रीय महामंत्री वसंतराव पिंपलापुरे और भारतीय मजदूर संघ विदर्भ प्रदेश अध्यक्ष शिल्पा देशपांडे मंच पर विराजमान थे। हिरणमय पंड्या ने कहा कि वरिष्ठ नागरिकों को सेवानिवृत्ति को प्राथमिकता देने से पहले योजना बनानी चाहिए कि वो बिना काम और वित्तीय बोझ के कितना समय बिताते हैं। हाल ही में महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने विश्वविद्यालय के अंतर्गत आने वाले विद्यालयों के प्राचार्यों की एक बैठक बुलाई। बैठक का एजेंडा चार जनवरी 2022 उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के आगमन के अवसर पर आयोजित समारोह तथा 8 जनवरी को होने वाले विश्वविद्यालय के पांचवें दीक्षांत समारोह में विद्यालयों की सहभागिता सुनिश्चित करना था। तमाम मुद्दों पर विस्तृत चर्चा की गई। तुलसी भवन साहित्य विद्यापीठ स्थित महादेवी वर्मा सभागार में आयोजित इस बैठक में कुलसचिव कादर नवाज खान, जनसंपर्क अधिकारी वी एस मिर्गे एवं हिंदी अधिकारी राजेश कुमार यादव आदि उपस्थित थे। विश्वविद्यालय में बाबा साहेब डॉक्टर आम्बेडकर की प्रतिमा का अनावरण जनवरी को आयोजित किया जा रहा है, जिसमें उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू मुख्य रूप से उपस्थित होंगे। बैठक में कुलपति प्रोफेसर शुक्ल ने कहा कि विद्यार्थियों को उच्च शिक्षा संस्थानों में होने वाले दीक्षांत समारोह में भाग लेने का अवसर प्रदान करना एवं उच्च शिक्षा के प्रति उनमें आकर्षण पैदा करना अत्यंत आवश्यक है। इस उद्देश्य से प्रत्येक विद्यालय में कम से कम 10 विद्यार्थियों के साथ दो शिक्षकों को विश्वविद्यालय आमंत्रित करना होगा। श्रीकांत शिवनकर को महाराष्ट्र प्रदेश राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के संगठन सचिव पद पर नियुक्त किया गया है। उन्हें नियुक्ति पत्र सांसद प्रफुल्ल पटेल द्वारा पार्टी के कार्यक्रम के दौरान दिया गया। उन्हें पार्टी के एक उच्च शिक्षित व्यक्ति के रूप में जाना जाता है। राजनीति में प्रवेश करने से पहले उन्होंने इंजीनियरिंग, प्रशासनिक सेवा और सामाजिक संगठनों के माध्यम से पर्यावरण के क्षेत्र में कई सराहनीय गतिविधियों को अंजाम दिया था। उनके नेतृत्व गुण और अनुभव को देखकर पार्टी ने उन्हें गढ़चिरौली जिले के प्रभारी पद की जिम्मेदारी दी और उन्होंने उसे बखूबी से निभाते हुए अपने सराहनीय कार्य का परिचय दिया। उनके कार्य और पार्टी के प्रति निष्ठा को देखते हुए पार्टी ने संगठन की मजबूती हेतु उन्हें महाराष्ट्र प्रदेश के संगठन सचिव पद पर नियुक्त किया है। यह पद पार्टी के लिए संगठनात्मक दृष्टिकोण से अत्यंत महत्वपूर्ण माना जा रहा है। उच्च शिक्षित, उम्दा स्वभाव और अपनी कार्यशैली से श्रीकांत शिवनकर पार्टी में सबका दिल जीत लिया है। पार्टी में उनके कार्य को देखते हुए उन्हें शहर प्रवक्ता, उपाध्यक्ष, प्रदेश निरीक्षक की जिम्मेदारी भी दी गई थी, जिसे उन्होंने बखूबी निभाया। अब उन्हें गढ़चिरौली जिले के निरीक्षक पद के साथ साथ प्रदेश संगठन सचिव जैसे महत्वपूर्ण पद की जिम्मेदारी भी दी गई है। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण NAGPUR महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इस तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल, इमामवाड़ा, इंदिरा गांधी, गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल, पांचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। महामेट्रो के रीच फोर ट्रैक का कार्य पूर्ण होने के पश्चात मीडिया से चर्चा करते हुए महामेट्रो के प्रबंध संचालक डॉक्टर ब्रजेश दीक्षित ने कहा कि महामेट्रो के रीच फोर का कार्य निन्यानवे प्रतिशत पूरा हो चुका है। शेष कार्य आगामी दस दिनों में पूरा कर लिया जाएगा। सीएमआरएस के निरीक्षण के बाद यात्री सेवा के लिए यह मार्ग पूरी तरह से तैयार हो जाएगा। इस तरह रीच टू में गड्डी गोदाम के समीप देश का प्रथम फोर लेवल वाले ब्रिज का निर्माण किया जा रहा है। करीब 1700 टन वजन का ब्रिज बनाया जा रहा है। बुटीबोरी में इसका निर्माण किया गया और इसे लगाने के लिए करीब 20 दिन का समय लगेगा। गद्दी गोदाम रेलवे क्रॉसिंग पर काम करना एक बेहद चुनौतीपूर्ण कार्य है। जनवरी 2022 के अंत तक यह काम भी पूरा हो जाएगा। महामेट्रो के प्रबंध निदेशक डॉक्टर ब्रजेश दीक्षित ने बताया कि फिलहाल दो रूट पर यात्री सेवा शुरू है। सभी पैंतीस हजार के आसपास यात्री सफर कर रहे हैं। चारों रूट पर यात्री सेवा शुरू होने से हमारी अपेक्षा है कि प्रतिदिन दो लाख यात्री मेट्रो के जरिए सफर करेंगे। उन्होंने बताया कि प्रजापति नगर स्टेशन के समीप राष्ट्रीय महामार्ग के साथ मिलकर काम कर रहे हैं और यह काम शीघ्र पूरा होने जा रहा है।
Nagpur मेट्रो रेल परियोजना के रीच टू और रीच फोर 12 किलोमीटर मार्ग का निर्माण कार्य पूरा होने के साथ ही तकनीकी कार्य भी पूर्ण किए जा रहे हैं। रीच फोर सेंट्रल एवेन्यू मार्ग पर कार्य पूर्ण होने के बाद कार्य की गुणवत्ता की जांच भी पूरी हो चुकी है। इसके साथ ही इस मार्ग पर शुक्रवार का ट्रायल रन अत्यंत उत्साहपूर्ण वातावरण में किया गया। यह दोनों मार्ग दरअसल कार्य के दृष्टिकोण से बेहद जटिल थे। महामेट्रो के एमडी डॉक्टर ब्रजेश दीक्षित के नेतृत्व में सभी चुनौतियों को मात देकर कार्य पूर्ण करने में महामेट्रो ने सफलता पाई। उल्लेखनीय है कि इन दोनों मार्गों पर मेट्रो ट्रेन भारतीय रेलवे के ट्रैक के ऊपर से गुजर रही है। एक आनंद टॉकीज के निकट और दूसरा कामठी रोड पर गुरुद्वारा के समीप चार स्तरीय परिवहन व्यवस्था के तहत गुजर रही है। यह देश में पहली बार निर्माण किया गया है। सेंट्रल एवेन्यू मार्ग मेट्रो मार्ग पर कुल नौ स्टेशन हैं, जिनमें cotton market railway station, Dosar Vaishya Chowk, Agrasen Chowk, Chitar Oli, telephone exchange Chowk, Ambedkar Chowk, Vaishno Devi Chowk तथा प्रजापति नगर मेट्रो स्टेशन का समावेश है। पूर्ण और पश्चिम Nagpur को जोड़ने वाला सेंट्रल एवेन्यू प्रमुख मार्ग है। बैंक ऑफ महाराष्ट्र प्रधान कार्यालय के कार्यपालक निदेशक हेमंत कुमार टमटा की अध्यक्षता में होटल रेडिसन ब्लू में आज मीटिंग का आयोजन किया गया है। इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य एमएसएमई एक्सपो व रिटेल एक्सपो में लघु एवं सूक्ष्म उद्योग के व्यापारियों के ऋणों का स्वीकृति पत्र आवंटित करना है। गुरु घासीदास सतनामी समाज मानव उत्थान ट्रस्ट एवं समस्त सतनामी महाराज के तत्वावधान में वैरागढ़वाड़ी डिप्टी सिग्नल नवी नगर परम पूज्य गुरु घासीदास बाबा जी की दो सौ पैंसठवीं जयंती समारोह का आयोजन हर्षोल्लास से किया जा रहा है, जिसमें धार्मिक रीति रिवाज से महिलाओं द्वारा मंगल कलश लेकर पंथी के धुन में शोभा यात्रा नगर भ्रमण करते हुए मनाई जाएगी। परम पूज्य घासीदास बाबा जी का जन्म 18 दिसंबर सन 1756 में बलौदा बाजार जिले के गिरौदपुरी गांव में हुआ था। वो छत्तीसगढ़ के एक महान संत थे। उन्होंने अपने सतनाम शक्ति से मानव जीवन को एक सूत्र में पिरोने के लिए मानव की समानता का मंत्र दिया, जिससे संपूर्ण मानव समाज को दृष्टिकोण एवं रूप से देखा जाने लगा। उन्होंने अपने जीवन काल में छूछाछूत, नशा पान, जीव हत्या को त्याग करने का संदेश दिया। उनकी जयंती का कार्यक्रम पूरे देश में आज सतनामी समाज पूजा अर्चना करते हुए मनाया जा रहा है। एक दिसंबर से इकतीस दिसंबर तक गुरु पर्व के रूप में इस कार्यक्रम को हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। कार्यक्रम के सफल आयोजन के लिए संत भारती, मनोज बेरवंशी, मनोज कोसरे, अरुण खुटेल, सतीश मंडल, अभिषेक भारती, नीलेश बघेल आदि प्रयासरत है।
दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय के राष्ट्रीय सेवा योजना द्वारा व्यक्तित्व विकास एवं स्व सुरक्षा पर दो दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता प्राचार्य डॉक्टर श्रद्धा अनिल कुमार ने की। उन्होंने कहा कि पर्सनालिटी डेवलपमेंट के अंतर्गत आपको अपने व्यक्तिगत स्वभाव, प्रस्तुति का तरीका, लोगों से बात करने का तरीका और ऐसे ही बहुत सी चीजों में प्रशिक्षण हासिल करना पड़ता है। विशेष अतिथि जया गंगवानी दयानंद कॉलेज के वाणिज्य विभाग में कार्यरत है। उन्होंने कहा कि मनुष्य जीवन में व्यक्तित्व का एक विशेष महत्व होता है। इसकी विशेषता यही है कि लाखों करोड़ों लोगों की भीड़ में वह अपने निराले व्यक्तित्व के कारण पहचान लिया जाता है। विशेष वक्ता डॉक्टर ऋचा कल्याणी सिंधु महाविद्यालय Nagpur में वाणिज्य विभाग में अध्यापिका है। उन्होंने कहा कि एक बेहतर व्यक्तित्व बनाने के लिए सबसे पहले खुद का विश्लेषण करना बेहद जरूरी है। अगर आपको अपने अंदर की खामियां और अच्छे गुण के बारे में नहीं पता तो आप अपना व्यक्तित्व विकास कैसे करेंगे? इसीलिए सबसे पहले खुद को जानें, खुद को पहचानने की कोशिश गंभीरता से करें। कार्यशाला में 50 छात्राओं को स्व सुरक्षा का प्रशिक्षण अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के महानगर मंत्री प्रतीक मेश्राम एवं आभा अग्रवाल द्वारा किया गया। आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार द्वारा विभिन्न प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जा रहा है। इस श्रृंखला में देशभक्ति गीत लेखन एवं लोरी लेखन स्पर्धा का आयोजन भी किया गया। इन प्रतियोगिताओं के संबंध में मार्गदर्शन करने के लिए दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur एवं राष्ट्र संत तुकड़ोजी महाराज Nagpur विद्यापीठ के संयुक्त तत्वावधान में शुक्रवार सुबह साढ़े दस बजे Nagpur विद्यापीठ दीक्षांत सभागृह महाराजबाग चौक में एक मार्गदर्शन कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस कार्यशाला में सुप्रसिद्ध संगीतकार, गायक एवं लेखक डॉक्टर सलील कुलकर्णी द्वारा मार्गदर्शन किया गया। इस कार्यशाला का उद्घाटन doctor Salil Kulkarni, doctor Sanjay Dudhe, doctor Abhay Mudgal, संचालक विद्यार्थी कल्याण मंडल एवं गौरी मराठे, उपनिदेशक दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur द्वारा दीप प्रज्वलन कर किया गया। डॉक्टर सलील कुलकर्णी ने देशभक्ति गीत एवं लोरी में क्या अंतर है, क्या समानताएं हैं, इस पर बात करते हुए दोनों किन भावनाओं के साथ बने हैं, इस संबंध में बारीकी से विद्यार्थियों एवं उपस्थितों को समझाया। देशभक्ति गीत एवं लोरी किस प्रकार बनती है, दोनों के भाव क्या होते हैं, इस संबंध में उन्होंने विद्यार्थियों के प्रश्नों के समाधान पूर्वक एवं विस्तृत तरीके से उत्तर दिए। जरीपटका में संत शिरोमणि बाबा गोविंद राम साहब जी का चालीसवां दिन दिवसीय वर्षी महोत्सव 22 दिसंबर से संत सतराम दास साहिब धर्मशाला में धूमधाम से मनाया जाएगा। बुधवार 22 दिसंबर को सुबह 9 बजे श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी का आगमन स्वामी चांदुराम साहिब दरबार में होगा एवं सुबह 10 बजे हवन का प्रारंभ पंडित सुरेंद्र पाल आर्य द्वारा किया जाएगा। शाम को 4 बजे पूज्य बहराणा साहिब शोभा यात्रा के साथ स्वामी सतराम दास साहिब धर्मशाला से निकलेगी। रात को 9 बजे से 11 बजे साई मोहनदास उदासी एवं चंदन उदासी इंदौर द्वारा भक्तिमय कार्यक्रम की प्रस्तुति दी जाएगी।
गुरुवार 23 दिसंबर सुबह 9 बजे से 12 बजे तक संतों का सत्संग कार्यक्रम होगा। प्रवचन शाम 5 बजे से 6 बजे तक होगा। सत्संग बाबा गोविंदराम साहेब महिला मंडल द्वारा रात 8 बजे से 9 बजे तक भजन एवं गुरबाणी गायन प्रतियोगिता होगी। रात के 9 बजे से 11 बजे तक साई मोहनदास उदासीन एवं चंदन दास उदासीन का भक्तिमय कार्यक्रम होगा। शुक्रवार 24 दिसंबर को सुबह 9 बजे से दोपहर 2 बजे तक सत्संग कीर्तन एवं अखंड पाठ साहिब का आयोजन होगा और इसके बाद दोपहर 2 बजे आम लंगर होगा। संस्था ने सभी श्रद्धालुओं से वर्षी महोत्सव का लाभ लेने की प्रार्थना की है। कोरोना महामारी की दूसरी लहर के दौरान पीएम केयर फंड से मिले 90 वेंटिलेटर बंद पड़े हैं। इन उपकरणों की गुणवत्ता पर शंका जताते हुए इस मामले की जांच कराने की मांग पूर्व कैबिनेट मंत्री डॉक्टर अनीस अहमद ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तथा राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को ज्ञापन सौंप कर की। डॉक्टर अनीस अहमद ने बताया कि कोरोना महामारी की दूसरी लहर के दौरान पीएम केयर फंड से पूरे देश तथा राज्य के सरकारी मेडिकल कॉलेज तथा अस्पतालों में वेंटिलेटर उपलब्ध करवाए गए, लेकिन 90 वेंटिलेटर अब भी बंद पड़े हैं। वेंटिलेटर खराब तथा अच्छी गुणवत्ता के न होने की वजह से उपयोग में नहीं आ रहे हैं। मरीजों की संख्या बढ़ने की वजह से मेडिकल में हर दिन प्राइवेट अस्पतालों से गंभीर अवस्था में 8 से 10 मरीजों को रेफर किया जाता है। अधिकतर मामलों में इन मरीजों को तुरंत वेंटिलेटर की आवश्यकता होती है, लेकिन समय पर वेंटिलेटर न मिलने की वजह से मरीजों की जान भी चली जाती है। गरीब लोग प्राइवेट अस्पताल में इलाज नहीं करवा सकते, उन्हें वेंटिलेटर की प्रतीक्षा में अपनी जान गंवानी पड़ती है। डॉक्टर अनीस अहमद ने इस पर चिंता जताते हुए कहा कि मरीजों की जान बचाना हमारी जिम्मेदारी है। विदर्भ के तेरह लाख व्यापारियों की अग्रणी व शीर्ष संस्था नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स ने केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण को मार्च माह आने वाली आयकर रिटर्न फाइलिंग की अंतिम तारीखों को आगे बढ़ाने हेतु ज्ञापन सौंपा है। चेंबर के अध्यक्ष अश्विन प्रकाश अग्रवाल ने कहा कि संपूर्ण विश्व के साथ साथ भारत भी पूरी तरह कोरोना महामारी के कहर से उबर नहीं पाया है। व्यापारी समुदाय ने गत दो वर्षों से बारंबार लॉकडाउन का सामना किया। वर्तमान समय में धीरे धीरे अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने हेतु व्यापारी वर्ग प्रयासरत है। आयकर के नए पोर्टल में करदाता को विभिन्न तकनीकी कठिनाइयों के कारण करों के अनुपालन एवं रिटर्न संबंधी कार्रवाई को पूर्ण करने एवं दस्तावेजों को जमा कराने में अनेक परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। विभिन्न आयकर अनुपालन एवं रिटर्न फाइल करने की तारीखों को 31 मार्च 2022 तक बढ़ाया जाना है। चेंबर के सचिव राम अवतार तोतला ने कहा कि चेंबर द्वारा समय समय पर ज्ञापन सौंपकर सरकार को करदाताओं की परेशानियों से अवगत करवाया गया है, जिसका संज्ञान लेकर सरकार ने समय समय पर कुछ तारीखों को आगे भी बढ़ाया है, जो कि सराहनीय है। किंतु वर्तमान में व्यापारी समुदाय द्वारा महामारी के समय से उत्पन्न आर्थिक संकट से बाहर निकलने का प्रयास सफल नहीं हो पा रहा।
Association for research and training in basic science education Nagpur महानगर पालिका और विज्ञान प्रसार भारत सरकार के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित अपूर्व विज्ञान मेला तीसरे दिन भी उत्साहपूर्वक जारी रहा। नीरी के एनवायरमेंट वायरोलॉजी और कोविड 19 टेस्टिंग सेंटर के विभागाध्यक्ष डॉक्टर कृष्णा खैरनार ने रिसर्च स्कॉलर्स की टीम के साथ मेले को भेंट दी। डॉक्टर कृष्णा ने कहा कि अपूर्व विज्ञान मेले में आकर हमें समझ में आता है कि हम विज्ञान की अवधारणाओं को कितनी आसानी से समझ सकते हैं। खेल खेल में मनोरंजक रूप से विज्ञान का अध्ययन किया जा सकता है। यहाँ आने वाले हर साल एक नया अनुभव होता है। हर साल एक समानता जरूरी रहती है, वो है सहजता और सरलता। उन्होंने कहा कि जब हम पढ़ाई करते थे उस समय अभिभावकों की मदद से बिना कोई भी प्रोजेक्ट पूरा नहीं हो सकता था। यहाँ देखकर लगता है कि आजकल कोई भी बच्चा आसानी से अपना प्रोजेक्ट बना सकता है। रिसर्च स्कॉलर्स ने प्रयोग प्रदर्शित कर रहे बच्चों की प्रस्तुति के तरीकों की सराहना की। उन्होंने कहा कि समाज के निचले तबके बच्चों को मिल रहा यह आत्मविश्वास अत्यंत महत्वपूर्ण है। विज्ञान मेले में रिसोर्स पर्सन के रूप में पटना से मोहम्मद जावेद आलम, मध्य प्रदेश से राजनारायण राजौरिया, कोल्हापुर से रामचंद्र लेले भी आए हुए हैं।
तो NAGPUR_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।